नमस्कार दोस्तों, सिगरेट एक ऐसी चीज है जिसकी वजह से विश्व के अंदर लाखों लोगों की मृत्यु होती है हर साल। लेकिन यहां पर अब क्वेश्चन ये आता है कि इस प्रॉब्लम से निपटने के लिए कौन सा रास्ता अपनाना चाहिए? क्या बैन एक तरीका है? यहां पर न्यूजीलैंड के द्वारा लाइफ टाइम बैन की बात कही जा रही है। ये आप देख सकते हो, New Zealand plan to end smoking, a lifetime ban for youth. तो ये पूरा मामला है क्या? न्यूजीलैंड किस तरह का कानून लाने वाला है जिसकी वजह से लाइफ टाइम बैन लग जाएगा यहां पर यूथ के ऊपर? पूरा मामला को समझेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए या फिर StudyIQ dot com visit करिए, वहां से सारी जानकारी आपको मिलेगी। और अगर आप यूपी, आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको एमसीक्यूज मिल जाएगा। तो चलिए यहां पर देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। न्यूजीलैंड को, न्यूजीलैंड ने अभी जस्ट थर्सडे को ही अनाउंस किया है कि यंग पीपल को सिगरेट खरीदने पर लाइफ टाइम का बैन लगाया जाएगा। यंग पीपल मैं आपको बताऊंगा किस उम्र की यहां पर बात कर रही है और कब तक ये लागू होगा, क्या होगा, मैं सब कुछ बताऊंगा। लेकिन स्पेशली यूथ को ध्यान में रखते हुए उनके ऊपर बैन लग जाएगा लाइफ टाइम का, मतलब वो कभी सिगरेट खरीद ही नहीं सकते, ऐसा यहां पर न्यूजीलैंड का कहना है। And it is going to be one of the toughest approaches in the world for curbing smoking death. और स्पेशली न्यूजीलैंड ये कह रही है कि वहां की जो इंडिजिनस पॉपुलेशन है, क्योंकि अगर आप ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड अगर आप देखोगे तो ब्रिटिशर्स वहां पर आए थे, तो जो एक प्रकार से वहां का इंडिजीनियस पॉपुलेशन थी उनकी संख्या धीरे धीरे कम होती गई। लेकिन आज के डेट में अगर आप देखिए तो न्यूजीलैंड के अंदर जो वहां की इंडिजीनियस पॉपुलेशन है, इसका नाम है माओरी, ठीक है, उनके ऊपर बहुत बड़ा इंपैक्ट आया है। इनफैक्ट सबसे ज्यादा उन्हीं के द्वारा जो स्मोकिंग है वो सारी चीजें की जा रही हैं, डेथ जो मृत्यु है वो उन्हीं की होती है ज्यादातर। और, और उनके डिजीज और हेल्थ प्रॉब्लम को देखते हुए यहां पर न्यूजीलैंड का कहना है कि हम इसके ऊपर बैन लगाना चाहते हैं ताकि मृत्यु कम हो। वैसे अगर आप देखो तो ऑलरेडी न्यूजीलैंड के अंदर जो पैकेजिंग होता है सिगरेट वगैरह का वो प्लेन होता है। जैसे हमारे देश में अभी आप देखिए तो वहां पर आपको पैकेजिंग वगैरह पर चीजें दिखाई देती हैं, वार्निंग वगैरह सब दिखाई देता है, लेकिन न्यूजीलैंड के अंदर यहां पर प्लेन पैकिंग होता है, कुछ भी उसके ऊपर नहीं बना रहता। और 17 ऐसे कंट्रीज हैं जो कि इस तरह की प्लेन पैकिंग जो है सिगरेट्स की करते हैं। न्यूजीलैंड का कहना है कि इसको इंप्लीमेंट करना बहुत टफ होगा और उनका यह भी कहना है कि अगर हम 18 साल से नीचे के लोगों के ऊपर बैन लगा भी देते हैं तो जो हमारा यहां पर गोल है, न्यूजीलैंड का कहना है कि हमारा गोल है कि 2025 आते आते जो अडल्ट स्मोकिंग रेट है उसको 5% से भी कम ले आए। अभी के लिए अगर आप देखो तो करीब 13% संख्या ऐसी है अडल्ट पॉपुलेशन न्यूजीलैंड के अंदर जो स्मोक करती है, तो वो चाहते हैं इसकी संख्या 2025 तक 5% ले आए, लेकिन ये करना बहुत मुश्किल होगा, मैं आपको आगे बताऊंगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये लाइफ टाइम बैन, बैन का मतलब क्या है, न्यूजीलैंड क्या करना चाहता है। देखो न्यूजीलैंड ये कह रहा है कि 2027 से, मतलब अगले 5-6 साल के बाद 2027 से जो भी पर्सन 14 साल से कम उम्र का होगा उसको सिगरेट नहीं दिया जाएगा। मतलब वो किसी भी दुकान पर जाकर सिगरेट नहीं खरीद सकता अगर उसकी उम्र 14 साल के नीचे की है फ्रॉम 2027। अब आप समझ सकते हो, सपोज दो आ गया, ठीक है, यहाँ पर दो पर्सन है, एक की उम्र है तेरह साल, दूसरे की उम्र है पंद्रह साल। तो यहाँ पर पंद्रह साल वाले उम्र के लड़के को जो जो cigarette है वो दे दिया जाएगा और तेरह साल की उम्र का जो पर्सन है उसको cigarette नहीं दिया जाएगा। और ये जो तेरह साल का उम्र का जो पर्सन है उसके ऊपर lifetime बैन लग जाएगा, मतलब कि वो कभी cigarette खरीद ही नहीं सकता। इसका मतलब आप जस्ट इमेजिन करके देखो कि चौदह साल का कोई पर्सन है तो वो वो 60 साल की उम्र कब होगा? 2073 में, तो उसको cigarette यहां पर नहीं मिलेगा। लेकिन वही अगर 61 इयर्स का पर्सन हो जाता है 2073 में तो उसको यहां पर cigarette मिल जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस आने वाला है और ये प्लान किया जा रहा है। अब क्वेश्चन डेफिनेटली मन में आ सकता है कि आखिरकार 14 साल और उससे कम की ही क्यों बात हो रही है, क्यों नहीं 18 साल, क्यों नहीं 15 साल? तो यहां पर न्यूजीलैंड की जो अथॉरिटीज है उनका ये कहना है कि ज्यादातर जो स्मोकर्स हैं उनकी जो हैबिट लगती है ना वो यूथ एज में ही लग जाता है। इनफैक्ट बताया जाता है कि यहां पर पांच में से जो चार स्मोकर हैं उनकी हैबिट 18 वर्ष के नीचे से ही लग जाती है स्मोकिंग की। और यहां पर करीब 96% लोग 25 इयर्स के उम्र के आसपास से जो स्मोकिंग है वो स्टार्ट करते हैं। तो न्यूजीलैंड बेसिकली ये चाहता है कि बहुत अर्ली एज से ही, जितना अर्ली एज हो सके, तो इसीलिए उन्होंने यहां पर रख दिया कि 14 साल के नीचे से यहां पर जितने भी लोग होंगे उनको cigarette नहीं दिया जाएगा, कोई भी कोई भी जो दुकान है, शॉपकीपर है, वो उनको cigarette नहीं बेच सकता। और इसकी वजह से, इन सारे अप्रोच की वजह से बताया जा रहा है कि 5000 जो डेथ्स हैं उनको रोका जा सकता है। सिर्फ इसी से काम नहीं चलेगा। यहां पर अब आप समझिए कि 2027 से इसकी बात चल रही है, तब तक क्या होगा? देखिए उसके लिए और भी कई सारे प्लानिंग, मतलब कि यहां पर ना फेज वाइज में लाने की कोशिश कर रही है सरकार का यह कहना है। सबसे पहले सरकार यह करेगी कि जो नंबर ऑफ स्टोर्स हैं जो cigarette बेचते हैं उनकी संख्या ड्रास्टिकली कम कर देगी बाय 2024। 2024 तक उनका कहना है कि सिर्फ 500 से 600 ही यहां पर शॉप्स ऐसे होंगे जो cigarette बेचा करेंगे। अभी के अभी के समय I think शायद 7000 या 8000 के आसपास आपको शॉप देखने को मिलेगा न्यूजीलैंड के अंदर जो cigarette बेचते हैं, और इसकी संख्या घटाकर 500 से 600 कर दी जाएगी। और इसके अलावा जो निकोटिन की संख्या होती है, which is most addictive ingredient in cigarette, nicotine की संख्या भी कम की जाएगी 2025 से, ऐसा भी कहना है। मतलब कि एक प्रकार से फेज वाइज लाने की कोशिश की जा रही है, देखा जाएगा कि इसका इंपैक्ट क्या आ रहा है, जो जो लोग बहुत ज्यादा एडिक्ट हो गए हैं हो गए हैं उनके हेल्थ के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा। और फाइनली 2027 में जाकर मैंने बताया 14 साल से नीचे के उम्र के लोगों के ऊपर कंप्लीट बैन लग जाएगा लाइफ टाइम के लिए। मतलब कि जो पूरी जनरेशन है आगे आने वाली उनको उनको एक प्रकार से बचाने की कोशिश कर रही है न्यूजीलैंड का ऐसा। फिर नेक्स्ट यहां पर क्वेश्चन आएगा कि ये इंप्लीमेंट कैसे होगा, क्या इतना आसान है? आप जस्ट इमेजिन करके देखो कि हम 14 साल के नीचे के उम्र के लोगों को नहीं देंगे cigarette जो है, तो ये रूल किस तरह से एनफोर्स हो पाएगा, क्या ये पॉसिबल है? देखिए अभी के लिए हमें इसके बारे में नहीं पता। यहां पर यह कहना है कि अगले साल पार्लियामेंट के अंदर इसको लेकर बिल लाया जाएगा, लेजिस्लेशन पास किया जाएगा, उसके अंदर एनफोर्समेंट कैसे होगा वो यहां पर डिटेल में बताया जाएगा। अभी हमें इसके बारे में नहीं पता, लेकिन क्वेश्चन ये भी आएगा कि क्या सिर्फ न्यूजीलैंड ही एक ऐसा देश है जो कंप्लीट बैन लगाने वाला है? ऐसा नहीं है। देखो भूटान इस समय अगर आप देखोगे ना तो उसने ऑलरेडी 2010 से कंप्लीट बैन लगा रखा है cigarette sales के ऊपर। ऑल्दो अभी 2020 में क्या हुआ था कि कोविड वगैरह के समय ब्लैक मार्केटिंग वगैरह हो रही थी, थोड़ी बढ़ रहा था, उसको देखते हुए टेम्पररी थोड़ा सा लिफ्ट किया गया था। लेकिन भूटान में भी ऐसा तो है नहीं कि कोई सिगरेट नहीं पीता, तो बैन लगने के बाद भी क्या सिगरेट नहीं पियेंगे लोग, ऐसा क्या पॉसिबल है? क्या किसी दूसरे से मंगा के, मतलब बहुत सारे सवाल खड़े होते हैं। और इसीलिए यहां पर क्रिटिसिज्म भी इस पर्टिकुलर लॉ को लेकर हो रहा है। क्रिटिसिज्म क्या हो रहा है, यहां पर आप देख सकते हो, बोला गया है कि एक ब्लैक मार्केट क्रिएट हो जाएगा इसकी वजह से, और सरकार ने इस चीज को माना भी है। सरकार का कहना है कि हाँ हमें पता है कि ब्लैक मार्केटिंग इसकी वजह से की जाएगी, लेकिन उसके लिए जो कस्टम्स हैं उसको और ज्यादा हम रिसोर्स प्रोवाइड करेंगे ताकि बॉर्डर कंट्रोल को और अच्छे से इन्फोर्स कर सके। और कुछ लोगों का कहना है कि ये हंड्रेड परसेंट थियरी है, जीरो परसेंट सब्सटेंस है, इसकी वजह से यहां पर जो क्राइम है वो और ज्यादा बढ़ जाएगा, गैंग्स एंड क्रिमिनल जो हैं वो सोसाइटी के अंदर आने लगेंगे। तो ये भी यहां पर क्रिटिसिज्म आ रहा है, वो हमें देखना होगा। फिर अगला यहां पर मैं आपको बताऊं तो जो माओरी मैंने आपको बताया, वो जो इंडिजिनस पॉपुलेशन है उसके ऊपर काफी बड़ा इंपैक्ट आ सकता है, क्योंकि आप देखिए माओरी पॉपुलेशन इस समय काफी कम हो गई है। उनकी जो स्पीकिंग जो लैंग्वेज है, लोकल लैंग्वेज, वो बहुत ज्यादा हुआ करती थी, नाइंटी परसेंट हुआ करते थे नाइनटीन हंड्रेड टेन में, फिर ब्रिटिशर्स आ गए और तीस चालीस वर्ष के अंदर ही उनकी संख्या फोर्टी परसेंट के आसपास गिर गई, और आज के डेट में सिर्फ तीन परसेंट इंडिजिनस आपको स्पीकिंग पीपल न्यूजीलैंड के अंदर देखने को मिलेंगे। तो इसमें यह बताया जाता है कि थर्टीन परसेंट पॉपुलेशन इस समय न्यूजीलैंड जो अडल्ट हैं वो स्मोक करते हैं, और उसमें सबसे बड़ा जो संख्या है वो माओरी पॉपुलेशन का है, मतलब ऑलमोस्ट वन थर्ड पॉपुलेशन माओरी की जो है वो स्मोक करती है, और उनकी वजह से उनके ऊपर डिजीज होता है, डेथ होता है, और उनकी संख्या और गिरती जा रही है। तो देखना होगा कि क्या इस पर्टिकुलर स्टेप से ये जो माओरी है वो बच सकते हैं। रिसेंटली मैंने एक वीडियो भी बनाया था माओरी को लेकर। बेसिकली वहां की जो पार्टी है जो माओरी इंडिजिनस पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करती है, उनका ये कहना था कि हम चाहते हैं कि इसका जो नाम है वो न्यूजीलैंड से हटाकर एतियारोआ कर दिया जाए, मतलब पहले जो इसका नाम हुआ करता था कुछ एतियारोआ हुआ करते, तो उसका नाम भी बदला जाए, ऐसा कुछ उन्होंने अपील किया था। अब फाइनली जाने से पहले कंक्लूजन क्या निकलता है, व्हाट हैपेंस नेक्स्ट। देखो अब यहाँ पर एक टास्क फोर्स वगैरह बनाया जाएगा और दो हज़ार बाईस में यहाँ पर एक कानून लाने की कोशिश की जाएगी, और सरकार यही कह रही है कि हम इसको फेज वाइज में करना चाहते हैं, मतलब पहले हम रिटेलर्स के ऊपर, शॉपकीपर्स के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा, क्या शॉक आएगा, इकोनॉमिक शॉक क्या आएगा, वो सब हम देखेंगे। धीरे धीरे जो मेंटल हेल्थ इश्यूज होगा लोगों के ऊपर वो क्या होगा, वो सारी चीजें यहाँ पर न्यूजीलैंड का कहना है, देखना होगा। लेकिन आई होप कि ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है इससे रिलेटेड जो भी कुछ था वो आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखिए अगर आप न्यूजीलैंड और उसके आसपास जो आइलैंड्स है ना वो आप देखोगे तो यहाँ पर उनको ग्रुप्स में बांटा गया है, जैसे कि पॉलिनेशिया हो गया, इसके अलावा मेलानेशिया हो गया। तो यहाँ पर आपको बताना है कि पॉलीनेशिया में यहाँ पर कौन सा जो आइलैंड है वो नहीं आता है, कौन सा देश नहीं आता है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.